जय माँ बगलामुखी, जय माता की। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं भारद्वाज गोत्र की कुलदेवी के बारे में। बहुत सारे मित्रों के यूट्यूब चैनल पे कमेंट्स भी आए हैं और उनका ये प्रश्न है कि भारद्वाज गोत्र की जो कुलदेवी है, आखिर कुलदेवी माता जी का स्थान कहाँ पे है? कुलदेवी माता जो श्री माता जी है, उनका मंदिर कहाँ मिलेगा? भारतवर्ष में बहुत सारे भारद्वाज गोत्र के धर्म अनुरागी भक्तगण हैं, वे अपनी कुलदेवी के दरबार जाकर पूजा आराधना करना चाहते हैं, उनकी स्तुति करना चाहते हैं, उनकी उपासना करना चाहते हैं और यूट्यूब के माध्यम से, फेसबुक के माध्यम से, गूगल मैप के माध्यम से उनके मंदिर, उनके दरबार, उनकी फ़ोटो को तलाशते रहते हैं, लेकिन उन्हें कहीं भी श्री माता जी का न दिव्य दर्शन प्राप्त हो पाता है, न ही उनका कोई एक स्थान प्राप्त हो पाता है। आप सभी को बताना चाहूँगा कि जो भरद्वाज ऋषि थे, बृहस्पति जी के पुत्र थे और बृहस्पति जी अंगिरा ऋषि के पुत्र थे और भरद्वाज ऋषि के पुत्र गर्ग ऋषि हुए। अर्थात आप सभी ने गर्ग ऋषि के बारे में पढ़ा होगा, गर्ग ऋषि की कुलदेवी के बारे में सुना होगा। तो यह प्रवर के अंतर्गत एक ही गोत्र के अंदर अनेक गोत्र आ जाते हैं। उनकी योग्यता के अनुसार, उनके कर्मकांड के अनुसार और उनकी ईश्वर भक्ति के अनुसार अनेक गोत्र एक गोत्र से उत्पन्न हुए हैं और सभी गोत्रों की कुलदेवी माता अलग-अलग हुई हैं। आप सभी को बताना चाहूँगा कि हमारे धर्म पुराण और शास्त्रों में अनेक दिव्य कथाएं हैं, अनेक लीलाएं हैं, अठारह पुराण हैं, चार वेद हैं। इनको पढ़ने के बाद भी हमें वह दिव्य ज्ञान प्राप्त नहीं हो पाता है। उसके लिए हमें गुरु सानिध्य में जाना पड़ता है और गुरु सानिध्य में भगवान श्री राम स्वयं गए हैं, भगवान श्री कृष्ण स्वयं गए हैं, भगवान परशुराम जी स्वयं गए हैं और उन्होंने गुरु कृपा से ही अपनी इष्ट देवी की, अपनी कुल देवी की प्राप्ति की है और अपने जीवन को धन्य बनाया है। तो हम तो मनुष्य मात्र हैं, हम सभी को भी सदगुरु के शरण में जाना चाहिए और सदगुरु से हमें दिव्य दीक्षा लेकर, शक्तिवाद दीक्षा लेकर हमें हमारे इष्ट देवी, इष्ट देवता की पूर्ण प्राप्ति करना चाहिए। वैदिक हवन पूजन उपचार के माध्यम से हमें आत्मज्ञान को प्राप्त करने की हमारे मन में जिज्ञासा होना चाहिए। आइए इस वीडियो को आगे न बढ़ाते हुए मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, आखिर माँ श्री माता जी के दर्शन कैसे प्राप्त हो गए आपको। भारद्वाज भारद्वाज गोत्र के धर्म अनुरागी श्रद्धालुओं के लिए यह विशेष जानकारी है।
कि अगर आप आपकी कुलदेवी श्री माता जी की खोज कर रहे हैं, श्री माता जी को दीक्षा में प्राप्त करना चाहते हो, श्री माता जी के दरबार पहुंचना चाहते हो, तो आपको श्री माता जी वर्तमान समय में किस रूप में प्राप्त होगी और कहाँ प्राप्त होगी, आप सभी इस वीडियो को अवश्य सुने। आप सभी को बताना चाहूँगा कि भारद्वाज गोत्र की जो कुलदेवी है श्री माता जी, आपको वर्तमान में श्री माता राज राजेश्वरी त्रिपुर सुंदरी माता जी के नाम से आपको माता जी का दरबार प्राप्त होगा। माँ श्री माता जी आज आप सभी को अगर दर्शन भी देना चाहें तो आपको राज राजेश्वरी त्रिपुर सुंदरी माता जी के रूप में ही उनका सानिध्य आपको प्राप्त होगा। आपको एक आत्मज्ञानी ब्रह्मज्ञानी दिव्य दृष्टि प्राप्त सदगुरु के शरण में जाना होगा और सदगुरु महाराज से श्री माता राज राजेश्वरी त्रिपुर सुंदरी माता जी की दीक्षा प्राप्त करना होगा। त्रिपुर सुंदरी माता जी दसों महाविद्याओं में एक महाविद्या है और त्रिपुर सुंदरी माता जी की भक्ति आराधना करने से जीवन की सारे कष्ट दूर होते हैं, जन कल्याण होता है, विश्व कल्याण होता है और हमारे शरीर के अंदर जो गुप्त शत्रु हैं, हमारे जीवन में जो गुप्त शत्रु हैं, सारे शत्रुओं का नाश होता है। हमारे बारे में जो शत्रुता भाव रखते हैं उनकी मित्रता में बुद्धि परिवर्तित होती है। ऐसी त्रिपुर सुंदरी माँ भगवती माता जी का ही दिव्य स्वरूप माँ बगलामुखी माता जी भी है। त्रिपुर सुंदरी माता जी माँ पीताम्बरा के रूप में भी प्रकट हुई है। ऐसी जगतारणी जगत जननी माँ श्री माता जी की आप आराधना त्रिपुर सुंदरी माता जी के रूप में करें। माता जी आपको साक्षात दर्शन देगी, आपकी मनोकामनाएं पूर्ण करेंगी। आपके कुल के ऊपर अपार आशीर्वाद माता जी का प्राप्त होगा। आपके कुल को माँ त्रिपुर सुंदरी का अपार आशीर्वाद प्राप्त होगा। आप सभी भटकी नहीं, जितने भी दैविक शक्तियां हैं, जितने भी कुल देवियां हैं, जितने भी इष्ट देवियां हैं, सभी माँ पार्वती जी का ही दिव्य स्वरूप है। सभी त्रिपुर सुंदरी माता जी की आराधना करना चाहते हो, उनकी शक्तिपात दीक्षा लेकर उनकी कृपा प्राप्त करना चाहते हो, तो आप सभी रविंद्र से संपर्क करें। मैं आपको एक दिव्य गुरु, एक सदगुरु का संपर्क सूत्र दूंगा। आप उनसे, आप उनके आश्रम जाकर उनसे आपके जीवन में आ रहे जितने भी कष्ट हैं, जो भी आपके मन में प्रश्न चल रहे हैं कुल देवी और गोत्र से संबंधित, आप सभी जानकारी भी प्राप्त कर सकते हैं और उन्हीं सदगुरुदेव से दीक्षा लेकर आपके जीवन का कल्याण कर सकते हो। आप सभी को भारद्वाज गोत्र की कुलदेवी श्री माता जी का यह वीडियो कैसा लगा कमेंट्स करके जरूर बताइए। जय माँ बगलामुखी, जय माँ मातंगी, जय माँ श्री माता।